हेलो दोस्तों, मिशन गवर्नमेंट जॉब के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज हम जीके की एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, जिसके अंदर मैं डेली आपको जीके के क्वेश्चन कराऊंगी और जिस तरीके से मैं एक्सप्लेन करूंगी I am hundred percent sure कि धीरे धीरे जिन बच्चों की जीके बिल्कुल जीरो है, यानी जिनको जीके बिल्कुल भी याद नहीं होती है, उनको भी धीरे धीरे जो है वो जीके जो है वो याद होनी शुरू हो जाएगी। ठीक है, इसमें मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी जीके के अंदर। जो बच्चे जीके में ये सोचते हैं कि हम कैसे याद रखें, उनको याद कराने की जिम्मेदारी मेरी है। बस आपको रेगुलर इस चैनल पे आना है और ये वीडियो सुननी है। ठीक है, जिन बच्चों ने एफसीआई का फार्म भरा है, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का फार्म भरा है, उसके अंदर जीके के 25 क्वेश्चन आने हैं और ये जो 25 क्वेश्चन होंगे ये एट्थ लेवल तक पूछे जाएंगे, यानी एट्थ क्लास तक के जो हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी, साइंस, उन सबसे पूछे जाएंगे। और इसका जब आप मेंस दोगे तो उसके अंदर जो जीके के क्वेश्चन आएंगे वो टेंथ लेवल तक आएंगे, यानी आपको history, polity, geography, science, current, computer सब कुछ के बारे में पता होना चाहिए। तो इस वीडियो में भी आपको मिक्स क्वेश्चन मिलेंगे। अभी मैंने शुरू किया है तो क्वेश्चन थोड़े ईजी लेवल के हैं, बाद में हर टाइप के आपको क्वेश्चन मिलेंगे। बस आपने रेगुलर चैनल के साथ बने रहना है और मुझे जो है वो फॉलो करना है। ठीक है, और जो बच्चे चैनल पे नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। एफसीआई के लिए जब तक मतलब एफसीआई का पेपर नहीं हो जाता तब तक मैं रेगुलर आप लोगों को जीके की वीडियो प्रोवाइड करूंगी, अगर आप लोगों का रिस्पॉन्स जो है वो अच्छा रहा तो। ठीक है, जीके याद कराने की गारंटी मेरी है। बहुत सारे क्वेश्चन हम कवर करेंगे, लगभग ढाई तीन हज़ार क्वेश्चन तो मैं आप लोगों को आराम से कवर कराऊंगी इसमें, और वो सारे के सारे क्वेश्चन आपको याद होने चाहिए। ठीक है, ये नहीं होगा कि मतलब मैंने आपको दस हज़ार क्वेश्चन करा दिए, आपको याद सौ क्वेश्चन भी नहीं है। मैं सारे क्वेश्चन आपको याद कराऊंगी, इतनी मेरी आप लोगों को गारंटी है। ठीक है, तो शुरू करते हैं। और कोई बच्चे भी किसी भी पेपर की तैयारी कर रहे हो, जीके हर पेपर में आती है अभी, तो जीके के लिए आप बेफिक्र हो जाइए। ज़रूरी नहीं है कि थंबनेल के अंदर एफसीआई लिखा है तो ये सिर्फ एफसीआई में ही आएगी, हर पेपर में जीके पूछी जाती है, तो आप सबके लिए इस वीडियो को सुन सकते हो। ठीक है, और एक बात और, जी इन वीडियो के अंदर मैं कोई भी करंट अफेयर का क्वेश्चन ऐड करूँगी, जैसे मैंने किसी भी स्टेट का सीएम बताया या गवर्नर बताया तो वो करंट का क्वेश्चन होगा। अगर ये वीडियो आप बहुत टाइम बाद सुन रहे हो तो उस टाइम का सीएम और गवर्नर आप लोग जरूर चेक कर लेना। ठीक है, क्योंकि पेपर के अंदर करंट अफेयर भी आएगा तो बीच बीच में मैं कुछ एक करंट अफेयर के क्वेश्चन भी आप लोगों को बताऊंगी। ठीक है, तो शुरू करते हैं हम आज की हमारी वीडियो। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है भी डंडेली वन्य जीव अभ्यारण्य। अभ्या डंडेली वन्य जीव अभ्यारण्य का मतलब होता है Dandeli wild life sanctuary. Dandeli wild life sanctuary Bharat के किस राज्य में है? पहला क्वेश्चन तो यहाँ से ये बनेगा, एट प्रेजेंट भारत में टोटल राज्य है कितने, भारत में कुल कितने स्टेट है? अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट में बताना, नहीं पता तो आराम से सुनो, नेक्स्ट वीडियो तक आपको ये पता होना चाहिए। कल जब वीडियो अपलोड हो तब तक आपको ये क्वेश्चन याद होना चाहिए।
भारत में वर्तमान में कितने राज्य भी? 28 राज्य हैं। और कितने यूनियन टेरिटरी हैं? तो 8 यूनियन टेरिटरी है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। आप 29 राज्य नहीं बोलोगे, नो यूनियन टेरिटरी नहीं बोलोगे। भारत में वर्तमान में 28 राज्य हैं और 8 यूटी है। क्लियर है इतना। अब डंडेली वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के 28 राज्यों में से किस राज्य में है? तो इसका आंसर हो जाएगा कर्नाटक। डंडेली वन्यजीव अभ्यारण्य जो है वो कर्नाटक में है। ओके, अब कर्नाटक की बात आ रही है यहाँ पे, तो कर्नाटक की राजधानी क्या है? तो कर्नाटक की जो कैपिटल है वो क्या है अभी? बेंगलुरु। सबकी कैपिटल रटी होनी चाहिए आपको। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। कर्नाटक की राजधानी क्या है? बेंगलुरु। महाराष्ट्र की कैपिटल मुंबई है और गुजरात की कैपिटल गांधीनगर है, ठीक है। एक क्वेश्चन के साथ आपका एक क्वेश्चन कवर नहीं होगा, लगभग 7 से 8 कवर होंगे, यानी मैं आपको 10 क्वेश्चन कराऊंगी, उसके साथ आपके डेली 70 से 80 क्वेश्चन कवर होंगे और रिवाइज भी होंगे, ठीक है। तो कर्नाटक की कैपिटल होगी हमारी बेंगलुरु। अब जब भी बेंगलुरु का नाम आएगा, जब तक हमारी ये सीरीज चलेगी, जब तक बेंगलुरु का नाम आएगा तब तक आपको ये क्वेश्चन याद होना चाहिए। इसरो का हेडक्वार्टर, हमारी स्पेस एजेंसी का नाम क्या है अभी? इसरो है। इसरो की फुल फॉर्म क्या होती है? Indian space research organisation. E S I C M T S के पेपर में डायरेक्ट ही पूछा गया था कि एस का मतलब बताओ क्या होता है, तो Indian space research organisation ISRO की फुल फॉर्म होती है। और इसरो की स्थापना कब हुई थी? 1969 में इसरो की स्थापना हुई थी, आपको याद रखना है। और इसरो की स्थापना की किसने थी? तो इसरो की स्थापना की थी भी विक्रम साराभाई ने। विक्रम साराभाई ने इसरो की स्थापना करी थी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब ये फिक्स है, ये कभी भी चेंज नहीं होगा, ये हमेशा ऐसे ही रहने वाला है जब तक आप एग्जाम दोगे। लेकिन करंट का क्वेश्चन क्या बनेगा? वर्तमान में इसरो के चेयरमैन कौन है? वर्तमान में इसरो के चेयरमैन कौन है? अब ये वर्तमान में है, ये करंट का क्वेश्चन है। अगर आप वीडियो बाद में सुनो, बहुत टाइम बाद सुनो, लगभग 2 महीने 3 महीने बाद अगर कोई ये वीडियो सुन रहा है किसी भी एग्जाम के लिए, तो उस टाइम पर आप जरूर चेक कर लेना, ठीक है। हो सकता है कोई न-, नई अपॉइंटमेंट आ जाए, कुछ भी हो सकता है ना करंट में। तो, तो इसरो के चेयरमैन कौन है वर्तमान में? एस सोमनाथ जो है वो वर्तमान में इसरो के चेयरमैन यानी इसरो के अध्यक्ष है, ये आपको याद होना चाहिए। और कौन से नंबर के है ये? 10वें नंबर के है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो करंट का क्वेश्चन याद रखना है आपको। इसरो के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? एस सोमनाथ बने हैं। कौन से नंबर के हैं? 10वें नंबर के हैं। क्लियर है इतना? तो कर्नाटक से मैंने आपको बता दिया। यहाँ पर एक फेमस नेशनल पार्क भी बता देती हूँ मैं, Bandipur national park. Bandipur national park Bharat के किस राज्य में है? तो वो भी कहाँ पर है? कर्नाटक के अंदर है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन करें। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शिमला किस भारतीय राज्य की राजधानी है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, लेकिन कई बच्चे ऐसे हैं जिनको बिल्कुल भी जीके नहीं आती है, तो उनके लिए ये वाली, ये वाला क्वेश्चन भी डिफिकल्ट हो सकता है। तो शिमला जो है किसकी कैपिटल है अभी? हिमाचल प्रदेश की।
हिमाचल प्रदेश की दो कैपिटल है, एक है शिमला और एक है यहाँ की कैपिटल भी धर्मशाला। याद रखना है, हिमाचल प्रदेश की दो राजधानियां हैं, शिमला भी है और धर्मशाला भी है, दोनों राजधानियां आपको याद रखनी है, ठीक है। झारखंड की कैपिटल क्या है भी? रांची है। गोवा की कैपिटल पणजी है और छत्तीसगढ़ की कैपिटल रायपुर है। यानी आपके पास आठ कैपिटल होगी। उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर है, कर्नाटक की बेंगलुरु है, महाराष्ट्र की मुंबई, गुजरात की गांधीनगर। हिमाचल प्रदेश की शिमला हो जाएगी आपके पास और धर्मशाला हो जाएगी, ठीक है। झारखंड की रांची, गोवा की पणजी और छत्तीसगढ़ की रायपुर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पॉलिटी से रिलेटेड है। मौलिक कर्तव्य को भारतीय संविधान में किस संशोधन द्वारा शामिल किया गया? मौलिक कर्तव्यों को इंग्लिश में बोला जाता है फंडामेंटल ड्यूटीज। फंडामेंटल ड्यूटीज जो है, जब हमारा संविधान बना था, संविधान कब बना था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान बनके तैयार हुआ था और 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू हुआ था। तो अगर पेपर में क्वेश्चन आता है कि संविधान दिवस कब आता है, कॉन्स्टिट्यूशन डे कब आता है, तो आंसर क्या दोगे आप? 26 नवंबर को आता है संविधान दिवस। लेकिन अगर पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता है कि गणतंत्र दिवस, रिपब्लिक डे कब आता है, तब आप आंसर क्या दोगे? 26 जनवरी को आता है, ठीक है। संविधान दिवस पूछे, कानून दिवस पूछे, विधि दिवस पूछे तो 26 नवंबर आंसर देना है। गणतंत्र दिवस पूछे या संविधान लागू कब हुआ था तो 26 जनवरी आंसर देना है। जब हमारा संविधान बना था तो हमें अधिकार तो दिए गए थे बहुत सारे, लेकिन हमारे कोई भी कर्तव्य हमें नहीं बताए गए थे। यानी मूल संविधान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी थी? जीरो थी, ठीक है। लेकिन समय के साथ साथ, अधिकारों के साथ साथ कर्तव्य भी होने चाहिए, हमारी कुछ ड्यूटी भी बनती है। तो मौलिक कर्तव्यों को संविधान में बाद में जोड़ा गया था और कोई भी चीज़ जब बाद में जोड़ी जाती है तो उसके लिए संविधान में अमेंडमेंट करना पड़ता है, यानी संशोधन करना पड़ता है। तो मौलिक कर्तव्यों को किस संविधान संशोधन द्वारा ऐड किया गया था? तो एक संशोधन हुआ था बयालीसवां संविधान संशोधन, और कब हुआ था? 1976 के अंदर। यानी बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा संविधान में क्या जोड़े गए थे? मूल कर्तव्य जोड़े गए थे, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और ये जो मूल कर्तव्य है, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा कितने मूल कर्तव्य जोड़े गए थे? तो 10 मूल कर्तव्य जोड़े गए थे। लेकिन वर्तमान में कितने मूल कर्तव्य है भी? 11 मूल कर्तव्य है। 11वां मूल कर्तव्य फिर से बाद में जोड़ा गया था कि 6 से 14 साल के बच्चों को पढ़ाना उनके माता-पिता की जिम्मेदारी है। ये हमारा 11वां मूल कर्तव्य है। और ये एक संशोधन हुआ था भी छियासीवा छियासीवा संविधान संशोधन हुआ था सन 2002 में, उसके द्वारा 11वां मूल कर्तव्य जोड़ा गया था, ठीक है। दोबारा से बताती हूँ, शुरू में मूल कर्तव्य कितने थे? जीरो थे। फिर एक संशोधन हुआ उन्नीस में संशोधन कौन सा हुआ? बयालीसवां। बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा मूल कर्तव्य जोड़े गए। पेपर में अगर क्वेश्चन आता है डायरेक्ट की मूल कर्तव्य को कब शामिल किया गया, तो बयालीसवें संविधान संशोधन में। कितने मूल कर्तव्य जोड़े गए थे? दस। लेकिन वर्तमान में कितने मूल कर्तव्य हैं? ग्यारह। अब ये ग्यारहवां कौन सा है ये पता होना चाहिए कि छह से चौदह साल के बच्चों को पढ़ाना उनके माता पिता का कर्तव्य है, ठीक है। अब ये अगर जोड़ा गया है तो फिर कोई संशोधन हुआ होगा। संशोधन कौन सा हुआ था? छियासीवा। और कब हुआ था? सन दो हज़ार दो में। आगे समझ में? तो इतने क्वेश्चन आपको मूल कर्तव्य से याद रखने हैं। जैसे हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे मैं इसके साथ साथ आपको और क्वेश्चन भी बताऊंगी और साथ में ये क्वेश्चन रिवाइज भी कराऊंगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भी, किसे सफ़ेद हाथियों की भूमि कहा जाता है? बहुत कॉमन क्वेश्चन है। किसे सफ़ेद हाथियों की भूमि कहा जाता है? व्हाइट एलिफेंट कहाँ पे रहते हैं अभी? थाईलैंड में रहते हैं, ठीक है। तो थाईलैंड को सफ़ेद हाथियों की भूमि कहा जाता है। अब थाईलैंड की कैपिटल क्या है अभी? थाईलैंड की कैपिटल है बैंकॉक, ठीक है। और करेंसी क्या चलती है यहाँ पे? भात चलती है। थाईलैंड कैपिटल बैंकॉक है, करेंसी भात चलती है। तुर्की ने अपना नाम चेंज करके क्या कर दिया है अभी? तुर्की ने अपना नया नाम कर दिया है। ये करंट का क्वेश्चन है, तुर्की। तुर्की का नया नाम है तुर्की। और तुर्की की कैपिटल क्या है अभी? अंकारा है, अंकारा है। और करेंसी क्या है? लीरा। तुर्की की कैपिटल अंकारा है और करेंसी लीरा है। जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो है। और करेंसी क्या चलती है जापान में? वाई ई एन एन चलता है, ठीक है। और क्यूबा की कैपिटल क्या है अभी? क्यूबा की कैपिटल हवाना है। और करेंसी क्या चलती है क्यूबा के अंदर? तो पीसो चलती है क्यूबा के अंदर। आगे समझ में? यानी चार देश, चारों की कैपिटल और चारों की करेंसी मैंने आपको बता दी। क्लियर है इतना? समझ में आ गया? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, वर्ल्ड सिटीज डे कब आते हैं? वर्ल्ड सिटीज डे कब मनाया जाता है? तो इकतीस अक्टूबर को हर साल वर्ल्ड सिटीज डे मनाया जाता है, ठीक है। वन लाइनर क्वेश्चन याद रखना है। उसके बाद अगर पूछा जाए कि यूनाइटेड नेशन की स्थापना कब हुई थी, तो 24 अक्टूबर 1945 को यूनाइटेड नेशन की स्थापना हुई थी। तो अगर पूछे यूनाइटेड नेशन डे कब आता है, संयुक्त राष्ट्र दिवस कब आता है, तो 24 अक्टूबर को आता है। मानवाधिकार दिवस यानी ह्यूमन राइट डे, विश्व मानवाधिकार दिवस कब आता है? तो 10 दिसंबर को आता है। राष्ट्रीय बालिका दिवस यानी नेशनल गर्ल्स चाइल्ड डे कब आता है? तो 24 जनवरी को आता है। आ गया समझ में? तो चार डेज करा दिए मैंने आपको यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जियोग्राफी से हो जाएगा। आकार साइज के आधार पे देखें अगर हम, तो नेपच्यून हमारे सौर मंडल में किस नंबर पे आता है, ठीक है। सौर मंडल में एट प्रेजेंट कितने टोटल प्लेनेट है, टोटल ग्रह कितने हैं? आठ। पहले होते थे नौ। उसके बाद प्लूटो जो है वो ग्रह की गति का नियम तोड़ रहा था, ऐसा साइंटिस्ट ने बोला था, तो प्लूटो को ग्रह की श्रेणी से निकाल दिया गया है। वर्तमान में आठ प्लेनेट हैं। आठ प्लेनेट के अंदर अगर पूछे नेपच्यून हमारे सौर मंडल में साइज के अनुसार कौन से नंबर पे आता है, तो साइज के अनुसार चौथे नंबर पे आता है, ठीक है। याद रखना है आपको, नेपच्यून जो है वो हमारे सौर मंडल में साइज के अनुसार चौथे नंबर पे आता है। अब आप मुझे बताओगे कि हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, ये आप लोग मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। अगर आपको कुछ और भी पता हो, एडिशनल चीज़ें पता हो, तो वो कमेंट में लिख देना, इससे बाकी बच्चों की हेल्प हो जाएगी और आपको भी जीके याद हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंडीगढ़ के वास्तुकार कौन है? चंडीगढ़ वर्तमान में हरियाणा और पंजाब दोनों की कैपिटल है।
एक कैपिटल यहाँ भी होगी आपकी। चंडीगढ़ के वास्तुकार कौन है? तो ली कार्बूजिए जो है वो चंडीगढ़ के वास्तुकार है, ठीक है। चंडीगढ़ एक यूनियन टेरिटरी है। वर्तमान में भारत में आठ यूटी है, जिसमें से एक यूटी कौन सी है? चंडीगढ़। और चंडीगढ़ यूटी कब बना था? एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को ही चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी बना था, ये भी आपको याद रखना है। और ली कार्बूजिए कौन से देश के रहने वाले हैं? तो ली कार्बूजिए कहाँ से है? फ्रांस से हैं। फ्रांस की कैपिटल क्या है? पेरिस है। और फ्रांस की करेंसी क्या है? यूरो है, ठीक है। फ्रांस की कैपिटल करेंसी भी याद रखनी है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो सिंपल क्वेश्चन है, आपसे कोई भी हेडक्वार्टर पूछ सकता है, आरबीआई का हेडक्वार्टर, एसबीआई का हेडक्वार्टर, तो ये इन सब का हेडक्वार्टर मुंबई में है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ का हेडक्वार्टर कहाँ है? लोजेन स्विट्जरलैंड के अंदर है, ठीक है। आपसे पूछ सकता है डब्ल्यूटीओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, W H O World Health Organization, International Labour Organization, ठीक है, रेड क्रॉस का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इन सब का हेडक्वार्टर है जनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ का हेडक्वार्टर है लोजेन स्विट्जरलैंड के अंदर। आ गया समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास भी, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन कहा जाता है गुप्ता, गुप्त जो वंश चला था उसके अंदर जो समुद्र गुप्त थे उनको भारत का नेपोलियन कहा जाता है, ठीक है। नेपोलियन में खुद में, नेपोलियन खुद एक पर्सन था जिसका रियल नाम था नेपोलियन बोनापार्ट, जो कि बहुत ही पावरफुल था और भारत के अंदर समुद्र गुप्त को पावरफुल माना गया था, तो भारत का नेपोलियन जो है वो समुद्र गुप्त को कहा जाता है, ठीक है। और कौन सा मुगल बादशाह अनपढ़ था? तो अकबर जो था वो अनपढ़ था, ये आपको याद रखना है। मुगल वंश की नींव जो है वो किसने रखी थी? बाबर ने रखी थी। बाबर के बेटे का नाम हुमायूं था और हुमायूं के बेटे का नाम क्या था अभी? अकबर था। आ गया समझ में? 2000 के नोट पर किसकी इमेज है? तो 2000 का जो नया नोट है उसके ऊपर किसकी इमेज है? तो उसके ऊपर मंगलयान की इमेज है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। 2000 के नोट से हम मंगल काम कर सकते हैं, आप ऐसे याद रख लो, उस पर मंगलयान की इमेज है। 200 रुपये के नोट पे किसकी इमेज है? 200 रुपये के नोट पे सांची का स्तूप है। और 100 रुपये के नोट पे किसकी इमेज है? तो 100 रुपये के नोट पे लाल किले की इमेज है। आगे समझ में? तो ये हमारे आज के क्वेश्चन थे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर करना और इस टाइप आप कहीं से भी जीके पढ़ो, डेली आके आपको ये क्वेश्चन सुनने हैं, धीरे धीरे आपकी जीके के अंदर जो है ना पकड़ जो है वो बनने लग जाएगी। थोड़े टाइम में मैं इसमें साइंस के और करंट अफेयर के क्वेश्चन भी ऐड करने शुरू कर दूंगी। अगर आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा अच्छा रहा और वीडियो पर अच्छे व्यू आए, अच्छे कमेंट आए, तो मैं ऐसी सीरीज़ जो है इसको कंटिन्यू रखूँगी, ठीक है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना। Thank you.